Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम एक टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं जो अपर्णा ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था इन the comment section. अगर आप भी मुझसे कोई टॉपिक पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं डेफिनेटली उसके ऊपर वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। तो thank you Aparna for requesting this topic. और the topic which we are going to cover today is a very famous experiment and this is called cognitive learning theory, जो कि, अ, काफ़ी सारे लोगों ने इसमें कंट्रीब्यूट किया। इसमें टोलमैन ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एक्सपेरिमेंट किया था, that is maze learning experiment. तो आज उसी के बारे में इस लेक्चर में बात करेंगे। Let's begin. सबसे पहले टोलमैन ने ये सारा पूरा एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया था, तो उनके बारे में बात करते हैं कि बेसिकली ये पूरी थ्योरी है क्या। तो सबसे पहली चीज़ हम इसके बारे में बात करते हैं कि जो टोलमैन ने, एडवर्ड टोलमैन ने जो अपने मेज लर्निंग एक्सपेरिमेंट्स किए वो क्यों किए, क्या पर्पस था, कैसे किया, क्या क्या निकला और क्या एप्लीकेशन है, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में वन बाय वन। तो टॉलमैन ने maze learning experiments were pivotal in the demonstrating the cognitive learning theory. अब ह्यूमंस कैसे लर्न करते हैं इसके ऊपर काफ़ी सारी थ्योरीज आई, लेकिन एक थ्योरी जिसने आउटस्टैंड किया कहीं ना कहीं, that was cognitive learning theory, जिसमें काफ़ी लोगों ने कंट्रीब्यूट किया था। इसमें एडवर्ड टॉलमैन का नाम काफ़ी फेमस है because he gave the concept of cognitive mapping and latent learning. ये दोनों कंसेप्ट इन्होंने अपने ही एक्सपेरिमेंट से निकाल कर दिया था और ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं उसके बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे। These experiments challenged the prevailing behaviorist theory by showing that the learning could occur without reinforcement. अब इनके थ्योरी से पहले बिहेवियरल थ्योरी आई थी लर्निंग की, और बिहेवियरल थ्योरी ये कहती थी कि कोई भी लर्निंग तभी पॉसिबल है जब रीइंफोर्समेंट होगा। रीइंफोर्समेंट का मतलब है कोई रिवॉर्ड मिलेगा, चाहे पॉजिटिव मिले चाहे नेगेटिव मिले, कुछ रिवॉर्ड मिलेगा तो लोग सीखते हैं। अदरवाइज अगर रिवॉर्ड नहीं मिलता तो लोग कुछ भी नहीं सीखते कहीं ना कहीं। अब एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेके इसको समझते हैं। मान लीजिए आपने एक दिन गाना गाया, राइट, और मान लीजिए आप एक क्लास में गाना गा रहे थे और उस क्लास में लोगों ने जब गाना सुना तो वो काफ़ी खुश हुए आपके गाने को सुनकर, सबने क्लैपिंग की, तो आपकी एक लर्निंग बनी कि आप अच्छा गाना गाते हो और आप उस पर्टिकुलर बिहेवियर को बार बार रिपीट करना पसंद करोगे। यही अगर आपने गाना गाया और सभी लोग कहने लगे यार आप क्यों गाते हो, मत गाओ, आप कहीं ना कहीं आपकी आवाज़ लोगों को पसंद नहीं आई या लोग उतना अच्छा रिएक्ट नहीं करते हैं, तो आप अगली बार से उस बिहेवियर को कंट्रोल कर लेते हो। तो ये एक बहुत बिहेवियरल थ्योरी का फंडामेंटल कंसेप्ट था। तो बेसिकली लेकिन टॉलमैन ने अपने एक्सपेरिमेंट में इसको कहीं ना कहीं गलत प्रूव करके दिखाया। उन्होंने ये बताया कहीं ना कहीं कि रीइंफोर्समेंट के बिना भी लर्निंग हो सकती है, और उसी के बारे में बात करेंगे आगे। अब ये पूरा एक्सपेरिमेंट कैसे सेटअप हुआ उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट्स लिए गए थे वो थे रैट्स, ठीक है, और ज़्यादातर जो आप देखोगे पुराने एक्सपेरिमेंट डॉग, रैट, इन्हीं पर हुआ है, राइट, क्योंकि हम कहीं ना कहीं ये एज्यूम करते थे कि जो रैट्स हैं या डॉग्स हैं इनकी कॉग्निटिव एबिलिटीज जो है वो ह्यूमन से काफ़ी मैच करती है। That is the reason why इनको लिया जाता था। और एक मेज बनाया गया, एक कॉम्प्लेक्स मेज था जिसमें मल्टीपल पाथ्स थे, और मैं भी एक डायग्राम भी आपको दिखाता हूँ उसका, जिसके एंड में आपको रिवॉर्ड मिलता था। अब ये देख सकते हो ये टॉलमैन का मेज है जिसमें यहाँ से वो स्टार्ट होता था, ये देखो यहाँ से वो स्टार्ट हो रहा है जहाँ पे मेरा पॉइंटर है, और यहाँ से स्टार्ट करके आप किसी भी डायरेक्शन में जाके फाइनली आप यहाँ पे जाके आपको फूड का बॉक्स मिलता था अगर आप ये पूरा कंप्लीट कर लो, और इसमें वो रैट को छोड़ देते थे, ठीक है। तो आगे हम इसके ऊपर बात करते हैं।
अब ये पूरा प्रोसेस उन्होंने कैसे किया, तो यहाँ पे उन्होंने तीन ग्रुप्स बनाए थे। तो ग्रुप नंबर वन क्या था, that is immediate reward group. Immediate reward groups वो रैट थे जिनको वो डेली उस मेज में डालते थे और जैसे ही वो गोल क्रॉस कर लेता था, मतलब पूरा हर्डल क्रॉस कर लेता था वो रैट, तो उसको तुरंत ही खाना मिल जाता था रिवॉर्ड में, तुरंत फूड मिलता था उसको एज ए रिवॉर्ड। इसलिए इमीडिएट रिवॉर्ड ग्रुप इसका नाम रखा था। आप कंप्लीट करो और रिवॉर्ड ले लो, बहुत simple. On the other side group two क्या था, नो रिवॉर्ड ग्रुप, कि यहाँ पर आपको कोई भी रिवॉर्ड नहीं दिया गया था। आप अगर पूरा कंप्लीट भी कर लेते थे तब भी आपको कोई रिवॉर्ड नहीं मिलता था, ठीक है। और उनको एक तरह से फ्रीली छोड़ दिया जाता था कि आप एक्सप्लोर करो भाई, देखो कैसे आप निकल कर जा सकते हो कि नहीं जा सकते हो। एक सेट अमाउंट ऑफ टाइम में वो कितना कवर कर पाते हैं वो उसको ट्रैक किया जाता था। और एक तीसरा ग्रुप था जो कि डिलेड रिवॉर्ड था। डिलेड रिवॉर्ड का मतलब क्या, इनको इनिशियली कोई रिवॉर्ड नहीं दिया जाता था, लेकिन बाद में जब वो थोड़ी देर के बाद उनको फिर रिवॉर्ड देना शुरू कर देते थे, ठीक है। तो these rats were placed in the maze daily without any reward. पहले वो उनको कोई रिवॉर्ड नहीं मिलता था, but after a certain number of days, कुछ समय के बाद, कुछ दिनों के बाद उनको भी रिवॉर्ड दिया जाता था। तीन ग्रुप हो गए। पहला ग्रुप में हर दिन रिवॉर्ड मिलता था, दूसरे ग्रुप में कोई रिवॉर्ड नहीं मिलता था, और तीसरे ग्रुप में पहले रिवॉर्ड नहीं मिलता था लेकिन कुछ दिनों के बाद रिवॉर्ड देना शुरू कर दिया। तो तीन ग्रुप हो गए। अब इसकी की फाइंडिंग्स क्या निकाली गई, उन्होंने क्या निकाला इस पूरे एक्सपेरिमेंट से, उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहली चीज जो उन्होंने निकाली, that is group two rats showed no immediate improvement. कहने का मतलब ग्रुप टू कौन सा वाले थे, ग्रुप टू वो थे जिनको कोई रिवॉर्ड नहीं दिया जाता था। तो उनके इनिशियल नेविगेशन में जब वो मेज में जाते थे तो कहीं ना कहीं उनको कोई भी इंप्रूवमेंट उनमें देखने को नहीं मिल रही थी। वो कंफ्यूज हो जाते थे, चल नहीं पाते थे, एक ही जगह जाके रुक जाते थे, आगे बढ़ते ही नहीं थे। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि बिना रीइंफोर्समेंट के शायद काम नहीं बनने वाला। However, once food was introduced to these rats, quickly demonstrate that they have learned the maze. लेकिन जब बाद में इनको भी जब कहीं ना कहीं खाना ऑफर किया गया तो देखा गया कि ये भी बहुत जल्दी सीख रहे हैं। Suggested that they have formed a cognitive map of maze during the initial exploration phase. अब यहाँ से उनको एक बात क्या पता चली, उनको ये पता चला कि भले ही उनको खाना मिला हो या खाना ना मिला हो, लेकिन कहीं ना कहीं वो जो मैप था, वो जो मेज का मैप था, वो कहीं ना कहीं उनके माइंड में चला गया था, लर्निंग हो गई थी, चाहे आप रिवॉर्ड दो या रिवॉर्ड ना दो। ग्रुप थ्री के परफॉर्मेंस में क्या हुआ वो देखते हैं। Once the food was introduced to group three, जब ग्रुप थ्री को भी फूड दिया गया, देयर परफॉर्मेंस इंप्रूव्ड ड्रामेटिकली, उनका भी बहुत तेजी से ग्राफ ऊपर गया, क्योंकि often matching as exceeding that of group one. In fact कई बार तो वो ग्रुप वन से भी पहले पहुँच गए, क्योंकि ग्रुप वन को तो कहीं ना कहीं आइडिया ही था कि भाई एंड में तो रिवॉर्ड मिलेगा ही मिलेगा, बट ग्रुप थ्री वालों को कहीं ना कहीं ये हुआ कि पहले उनको मिलता नहीं था, बाद में उनको मिलने लगा, तो कहीं ना कहीं वो बहुत जल्दी से मेज को ये करते थे, क्योंकि उनमें शायद फियर भी होता होगा कि शायद हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा, right. Indicating that they have also learn the maze without reinforcement. और कहीं ना कहीं ये भी इंडिकेट हुआ कि उन्होंने भी बिना फूड लिए भी उस मेज को कई बार क्रॉस किया, तो कहीं ना कहीं उनके अंदर भी वो लर्निंग आई।
The rats were not merely responding to the stimuli or reinforcement, but were using internal cognitive maps to navigate the maze efficiently. और यही एक मेजर यहाँ से फाइंडिंग मिल गई, वो ये मिल गई कि हर रैट सिर्फ फूड के चक्कर में ही पूरा क्रॉस नहीं किया। ऐसा जरूरी नहीं था कि जिसको रीइंफोर्समेंट मिली सिर्फ उसी ने क्रॉस किया, बल्कि ऐसे ग्रुप टू और ग्रुप थ्री उन्होंने भी क्रॉस किया उस मेज को। इसका मतलब कहीं ना कहीं उनके अंदर एक इंटरनल कॉग्निटिव मैप बन गया था, एक लर्निंग हो गई थी कि वो मैप कैसे क्रॉस करना है, वो मेज कैसे क्रॉस करना है। This was evident when the rats found alternative routes to usual path. हाँ, अब ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग फाइंडिंग था, वो ये था कि सिर्फ यूजुअल जो रूट बनाया गया था उसी रूट से वो रोज नहीं जा रहे थे, वो डिफरेंट डिफरेंट रूट्स को भी ट्राई आउट कर रहे थे। स्पेसिफिकली कौन से, ग्रुप टू और ग्रुप थ्री वाले, क्योंकि ग्रुप वन को पता चल गया था कि फटाफट इस रास्ते से जाओ तो यहां से खाना मिल जाता है, लेकिन टू और थ्री को तो मिलता नहीं था, तो वो हर दिन एक्सप्लोर करते थे। तो कहीं ना कहीं उनको अल्टरनेटिव रूट्स भी पता थे कि भाई ये वाला रूट अगर ब्लॉक हो गया तो हम इस रूट की जगह इस रूट से जा सकते हैं, अगर ये रूट ब्लॉक हो गया तो हम इस रूट से छोड़ के इस रूट से जा सकते हैं। That is very highlight highlighting feature. अब इसकी इंप्लीकेशन क्या हुई इस एक्सपेरिमेंट से, ओवरऑल उन्होंने क्या क्या चीज़ें इंप्लाई किया उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो उन्होंने की वो किया बिहेवियरल थ्योरी को चैलेंज। और ये मैंने पहले भी बताया आपको कि बिहेवियरल थ्योरी के बारे में उनको, बिहेवियरल थ्योरी क्या कहती थी कि भाई रीइंफोर्समेंट होगा तो ही लर्निंग होगी, वो जरूरी है, reinforcement is necessary for learning. But कहीं ना कहीं टोलमैन्स के एक्सपेरिमेंट ने उन्होंने ये बता दिया कि it is not important, cognitive mapping बिना रिवॉर्ड के भी हो सकती है। और इसका लाइव एग्जाम्पल आज के डेट में आप कई ऑर्गेनाइजेशंस में देखते हो, जहां पर कि हो सकता है कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं वो मोटिवेटेड इसलिए नहीं होते कि उनको उससे कुछ रिवॉर्ड मिलने वाला है, ठीक है, वो इसलिए भी मोटिवेटेड होते हैं क्योंकि उनको वो टास्क पसंद है, उनको वो टास्क हो सकता है बहुत चैलेंजिंग लगता हो, मजेदार लगता हो, उससे हो सकता है बहुत ज्यादा रिवॉर्ड ना मिले, लेकिन तब भी वो काम वो करते रहते हैं अपनी खुशी के लिए, राइट। वो अपने आप ही उस, उस काम को करते रहते हैं, एंजॉय करते हैं। मैं तो खुद ही यार इस प्रोसेस में आता हूँ, मेरे को भी बहुत ज़्यादा रिवॉर्ड तो अगर देखा जाए तो इतना मिलता नहीं है, लोग सब्सक्राइब तक नहीं करते चैनल को। अब आप भी देखोगे पता नहीं सब्सक्राइब करोगे या नहीं करोगे, राइट। बट, uh, एक रिक्वेस्ट है यार कि सब्सक्राइब करें तो अच्छा लगता है, थोड़ा सा रिवॉर्ड शायद उस मोटिवेशन को बढ़ा देता है, लर्निंग बढ़ाए ना बढ़ाए, मोटिवेशन डेफिनेटली बढ़ा देता है। चलो आगे बढ़ते हैं। सेकंड इंप्लीकेशन क्या थी? सेकंड इंप्लीकेशन थी कॉग्निटिव प्रोसेस। कॉग्निटिव प्रोसेस का मतलब ये था कि एक्सपेरिमेंट ने ये हाईलाइट कर दिया कि कॉग्निटिव प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है लर्निंग के लिए। इसका मतलब कि एनिमल्स या उसका एक्सटेंशन ह्यूमन बींग्स, क्योंकि ह्यूमन बींग्स पे तो हुआ नहीं था तो एनिमल्स पे हुआ था, तो उन्होंने एक जनरलाइज किया कि अगर एनिमल्स सीख सकते हैं इस प्रोसेस से तो ह्यूमंस भी सीख सकते हैं। इसका मतलब वो लगातार इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करते रहते हैं, मेंटल रिप्रेजेंटेशंस क्रिएट करते रहते हैं और उससे बहुत लर्निंग होती है। बहुत सारे विजुअल्स कहीं ना कहीं उनके दिमाग में जाकर स्टोर होते रहते हैं और उसकी वजह से लर्निंग होती रहती है। अगला इंप्लीकेशन क्या निकल कर आया उसकी बात करते हैं, दैट वाज लेटेंट लर्निंग। मैं शुरू में भी आपको बता रहा था लेटेंट लर्निंग क्या है, learning can occur without immediate reinforcement, इसी को कहते हैं लेटेंट लर्निंग। काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है, काफी सारे एमसीक्यूज में आता है ये कि लेटेंट लर्निंग क्या होता है। इसका मतलब ये है कि ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आपको कुछ रिवॉर्ड मिलेगा, कोई रीइंफोर्समेंट मिलेगी तो ही आप कुछ काम करोगे, तो ही आप कुछ सीखोगे। लोग उसके बिना भी सीखते हैं अगर वो सीखना चाहते हैं, ठीक है। ऑल्दो ऑब्वियसली वो एक मोटिवेटिंग फैक्टर तो है ही, अगर आप दे देते हो तो उससे इंट्रोड्यूस, उससे वो क्विक लर्निंग होने लग जाती है, ऐसा लगता है। उन्होंने ये भी कहा कि इससे क्विक लर्निंग होती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हमेशा लर्निंग इसी पर डिपेंडेंट हो। अगली चीज़ जो उन्होंने निकाली that was goal directed behaviour. Goal directed behaviour का क्या होता है, टॉलमैन ने अपने एक्सपेरिमेंट ने कहा कि जो idea that behaviour is a purposefully and goal directed, goal हमेशा लर्निंग जो होती है वो एक तरह से गोल डायरेक्टेड लर्निंग होती है। अगर आप किसी को बिना पर्पस के छोड़ दोगे तो लोग कुछ नहीं सीखते, लेकिन अगर आप उनको पर्पस बताओगे, उनको गोल बताओगे कि आप ये क्यों सीखा जा रहा है, क्यों क्यों सिखाया जा रहा है, तब लोग जल्दी सीखते हैं, उसकी कॉग्निटिव मैपिंग करते हैं और कहीं ना कहीं उसी से उनकी लर्निंग तेजी से बढ़ जाती है। अब इसके ऑब्वियसली एक एक्सपेरिमेंट है तो बहुत सारे लिमिटेशंस होंगे, तो इसके भी काफ़ी सारे लिमिटेशंस हैं, उसकी बात करते हैं। तो पहला लिमिटेशन जो इनके एक्सपेरिमेंट का था वो ये था, चूंकि ये सारा एक्सपेरिमेंट रैट पे हुआ और इन्होंने जनरलाइज करने की कोशिश की कि ह्यूमंस में भी ऐसा ही होगा, बट एक्चुअली में शायद ये इतना जनरलाइज किया नहीं जा सकता क्योंकि ह्यूमन का जो कॉग्निटिव प्रोसेस है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। तो और इसका अभी सेकंड पॉइंट से मैं इसको और क्लियर कर देता हूँ। सेकंड पॉइंट अगर आप देखोगे वो क्या कहता है कि उस टाइम पे, जिस टाइम पे ये एक्सपेरिमेंट हुआ, वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल इतने टूल्स नहीं थे, तो जो भी चीज़ें बस ऑब्जर्व करके निकाली गई। लेकिन आज के डेट में मॉडर्न न्यूरो इमेजिंग आ गई है, कंप्यूटर सिमुलेशन आ गया, एआई टूल्स आ गए हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं मैपिंग या लर्निंग प्रोसेस को निकालना इतना मुश्किल काम नहीं है। इसी वजह से ह्यूमन माइंड कितना कॉम्प्लेक्स है और कितना कॉग्निटिव प्रोसेस लर्निंग कॉम्प्लेक्स है, ये बाद में जाकर के हमें पता चला। जो तीसरा लिमिटेशन था कि हमेशा ये अनक्लियर रहा कि जो रैट्स कॉग्निटिव मैप बना रहे हैं क्या ह्यूमन भी वैसे ही बनाएगा और क्या कोई और अदर फैक्टर प्ले नहीं करने वाला, तो ये एक बड़ा लिमिटेशन था। And fourth one was that जितने भी वेरिएबल यहाँ पे रखे गए थे वो सब अनकंट्रोल्ड रखे गए थे। उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में कहा था हमने ये सारी चीज़ों को कंट्रोल कर रखा है। इसका मतलब ये कि उन्होंने रैट के प्रीवियस एक्सपीरियंस को कंसिडर नहीं किया, मोटिवेशन लेवल को कंसिडर नहीं किया, इंडिविजुअल डिफरेंसेस को कवर नहीं किया, जबकि ये सब कुछ रोल प्ले कर सकते हैं या कहीं ना कहीं किए होंगे इस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट में। So this was all about this particular theory. Thank you so much for watching. अगर आप मेरे चैनल को पसंद करते हैं तो do like, share and subscribe. अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। और अगर आप मेरे नोट्स को एक्सेस करना चाहते हो तो मैंने एक ऑर्गेनाइज्ड फोल्डर बना दिया है जो कि आप, आप मेंबरशिप के थ्रू भी ले सकते हो, अदरवाइज मैं टेलीग्राम पे डालता हूँ तो वहाँ से तो आप ले सकते हो। Thank you.